The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप दोस्तों? मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.EDUCATION. और सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस चैनल को अगर आपने अब तक Subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए। ये मेडिकल सर्टिफाइड चैनल है, यहाँ पर सारी जानकारी आपको सर्टिफाइड मेडिकल इंफॉर्मेशन मिलेगी from verified US national medical library, और इसको बहुत ही सिंप्लीफाइड तरीके से हम समझाते हैं। तो हर बीमारी, हर मेडिकल प्रॉब्लम के बारे में वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएगी। मैं हूं doctor Paramjeet, I am a physician and a cardiologist in Yashoda super speciality hospital. आज हम बात करेंगे कि कुछ लोगों के बाल क्यों चले जाते हैं, बाल ज़्यादातर लोगों के जाते हैं, किसी के जल्दी किसी के एज में, और ट्रीटमेंट क्या होता है उस चीज़ का, क्या लेज़र से ट्रीटमेंट करना आपके लिए बहुत अच्छा है, बुरा है, लेज़र की ट्रीटमेंट का बेसिस क्या होता है, उसके रिजल्ट्स क्या मिल सकते हैं, रिसर्च क्या कहती है, पॉजिटिवली पॉजिटिव साइड क्या है उसका, नेगेटिव साइड क्या है लेज़र ट्रीटमेंट का, और साथ ही हम बातचीत करेंगे लॉन्ग टर्म में, लंबे समय में क्या लेज़र ट्रीटमेंट आपके लिए काम करेगा, और आखिर में आप इससे क्या लेके इस वीडियो से जा सकते हैं। सो, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप आखिरी तक इस वीडियो को देखो। और आइए शुरू करते हैं, क्या लेज़र laser treatment आपके बालों के लिए इफेक्टिव है या नहीं। सो, कुछ लोगों के बाल ज़्यादा झड़ते हैं, किसी के कम। सौ बाल आपके सर से रोजाना निकल जाना, झड़ जाना नॉर्मल होता है। जी हाँ, कई लोगों को यही नहीं पता होता है कि सौ बाल तक आपके शरीर से, आपके बालों से निकल जाना इज नॉर्मल. और ज़्यादातर लोगों के जो बाल जाते हैं उसका सबसे बड़ा कारण होता है उनकी एज, यानी उम्र बढ़ रही है, या फिर हेरिडेटरी प्रॉब्लम है, किसी प्रकार का जेनेटिक इशू है, उनके बाप दादाओं के बाल वैसे ही गए थे, माँ बाप के बाल, इसीलिए उनके भी जा रहे हैं। हार्मोनल चेंजेस एक बहुत बड़ा रीज़न है फीमेल्स में बाल जाने का, मेल्स में बाल जाने का। टेस्टोस्टेरोन एक लेवल के बाद कम होने लग जाता है, इसी वजह से उनके बाल जो है जाते हैं। और उसके अलावा कई मेडिकल कंडीशंस हैं जिसमें ल्यूपस एक काइंड ऑफ इन्फेक्शन और डायबिटीज़ बहुत इंपॉर्टेंट कह लीजिए बीमारी है, और जिसके वजह से भी आ, बहुत सारे लोगों के बालों में, जड़ों में blood supply, nerve supply hamper हो जाता है और शुगर हाई रहने के वजह से बाल चले जाते हैं। इसी तरह से बालों को बनने के लिए कुछ important nutrients, protein, iron, selenium, ऐसी चीज़ों की ज़रूरत होती है। अगर वो ही नहीं रहेंगे तो बाल भी नहीं बन पाएंगे। और कई ऐसी दवाएं आती हैं, कई मेडिकल ट्रीटमेंट आते हैं, जैसे आपने देखा होगा कीमोथेरेपी करते हुए लोगों के बाल जो है बहुत जल्दी ख़त्म हो जाते हैं। सो बाल पूरे चले जाते हैं, तो कीमोथेरेपी एक्चुअली एक ऐसा, ऐसी दवाएं होती हैं जो जल्दी जल्दी ग्रो करने वाले सेल्स को टारगेट करती हैं, और ऐसे सेल्स आपके शरीर में बाल बहुत कॉमनली जल्दी जल्दी ग्रो होते हैं, इसलिए बाल जल्दी डैमेज हो जाते हैं, और कैंसर सेल्स जल्दी जल्दी ग्रो होते हैं, इसलिए कैंसर सेल्स भी डैमेज होते हैं, इसलिए बाल चले जाते हैं। पता नहीं होगा कुछ लोगों को इस बात का, इसलिए आज पता चल गया। तो ऐसे ही इस चैनल को Subscribe जरूर करें। और इसी तरह से स्ट्रेस एक बहुत बड़ा कारण है। जी हाँ, स्ट्रेस के वजह से भी बाल चले जाते हैं। किसी प्रकार का साइकोलॉजिकल या फिजिकल स्ट्रेस आपके शरीर पे बहुत सीवियर स्ट्रेस हुआ हो तो कुछ समय के लिए आपका बालों का जो ग्रोथ फेज होता है वो शंट हो जाता है, रुक जाता है। इस वजह से जो इमेज, जो बाल है वो चले जाते हैं। इसको टिलोजन एफ्लूवियम भी कहते हैं। अब ट्रीटमेंट कौन-कौन से होते हैं जो हेयर लॉस होने के बाद यूज़ किए जाते हैं? सबसे कॉमन ट्रीटमेंट जो यूज़ होता है वो है दवाइयाँ, ठीक है। मिनॉक्सिडिल या फिर फिनास्टेराइड नाम की दवाइयाँ बहुत ही कॉमनली लोग लगाते हैं अपने सर पे, और फिनास्टेराइड की गोलियाँ भी कई मेल्स खाते हैं जो डीएचटी का इफेक्ट ब्लॉक करते हैं। उसके अपने साइड इफेक्ट्स हैं, उसके बारे में आप अपने डॉक्टर से या उसके डिटेल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर सर्च करें। हेयर ट्रांसप्लांट एक बहुत इंपॉर्टेंट और लास्ट स्टेप होता है जिसको लोग जाते हैं जब नहीं कुछ काम करता, और लेज़र थेरेपी एक और ट्रीटमेंट है। अब लेज़र थेरेपी कैसे काम करती है? देखो, नॉर्मली ये रेड लाइट थेरेपी होती है, लाल रंग की लाइट होती है, या फिर कोल्ड लेज़र थेरेपी होती है। कोल्ड लेज़र में फोटॉन्स नाम के जो रेडिएशंस होते हैं वो आपके स्काल्प, आपके चमड़ी के अंदर डाले जाते हैं। ये फोटॉन्स जो हैं ये एब्जॉर्ब होते हैं बाय द वीक सेल्स जो आपके हेयर सेल्स होते हैं, और हेयर सेल्स का ग्रोथ वहां पर ये फोटॉन्स एनकरेज करते हैं। ओके, अब ये एक वाइडली एक्सेप्टेड ट्रीटमेंट है। क्यों एक्सेप्टेड है? क्योंकि ये एक सेफ ट्रीटमेंट है, बहुत ही टॉलरेबल है, लेस इन्वेजिव है, कोई सुई नहीं लग रही है, कोई हेयर ट्रांसप्लांट नहीं हो रहा है, कोई इन्फेक्शन का खतरा नहीं है, तो लेस इन्फेक्टिव, लेस टॉलर, बहुत ही easily tolerable kind of treatment है, ठीक है। अब थ्योरी क्या बोलती है कि जब भी लेज़र ट्रीटमेंट किया जाता है, यहाँ पर ये लो जोन लेज़र ट्रीटमेंट होता है, ये क्या करेगा, ये नंबर वन आपका वहां पर ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाएगा, और ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाने से अपने आप में स्टिमुलेशन होने लगता है हेयर फॉलिकल का कि वो बाल बढ़ाए। जैसे ये देख रहे हैं आप, छोटा सा बाल है, उसके ऊपर लेजर लगाया, लेजर के वजह से ये बाल बड़ा हो गया। Something like this happens. Now result जो आते हैं ये लेकिन इनकंसिस्टेंट हैं। क्यों इनकंसिस्टेंट है? क्योंकि आप जब लेजर ट्रीटमेंट दे रहे हैं तो बाल के अंदर ब्लड फ्लो तो बढ़ेगा, लेकिन उस ब्लड के अंदर ही अगर कमी है, उसमें आयरन ही नहीं है, उसमें प्रोटीन ही नहीं है, बाल बनाने का रॉ मटेरियल ही नहीं है, आप लगातार स्ट्रेस में हो, आप सो नहीं रहे हो, आप जो बेसिक दूसरे रीजंस हैं जो हमने पहले देखे, अगर आप उन रीजंस को कवर ही नहीं कर रहे हो, राइट, तो केवल लेजर ट्रीटमेंट कर लेने से, ब्लड फ्लो बढ़ा लेने से, वहां बाल को स्टिमुलेट कर देने से काम नहीं होगा। आपकी कीमोथेरेपी चल रही है, आप लेजर लगा रहे हो, आपके हार्मोनल चेंबर्स हैं, आप लेजर लगा रहे हो, तो वैसे काम नहीं होगा। You have to understand the reason, आपको रीजन को भी क्योर करना जरूरी है और तब आपका कोई भी ट्रीटमेंट काम करेगा। सो ध्यान में रखें कि ट्रीटमेंट काम कंसिस्टेंटली क्यों नहीं करता है, इनके बहुत से कॉम्प्लिकेशंस वाले रीजंस हो सकते हैं, बहुत सारे फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं।
सो और रिसर्च होनी चाहिए इसमें जो बताए कि भाई ये कितना परसेंट इफेक्ट करेगा, क्या पूरी तरह से आपके लिए काम करेगा कि नहीं। तो रिसर्च क्या बोलती है, कुछ रिसर्चेस हुई हैं 2014, 2013, छोटी रिसर्चेस हैं पर हैं, जिनमें कि देखा गया है कि ग्रोथ होती है मेन विमेन दोनों में और सेफली होती है। नंबर दो, उसमें दूसरा रिसर्च जो बताया था जिसमें कितना परसेंट, 39% हेयर ग्रोथ होते हुए देखी गई है 16 हफ्ते के पीरियड के अंदर। तो नॉट अ बैड रिजल्ट और सेफ ट्रीटमेंट है। सो, अब इस चीज को सबसे इंपॉर्टेंट है, नॉन इन्वेजिव है, पेनलेस है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है और हेयर के ऊपर भी कोई डैमेज नहीं है, तो बहुत अच्छी बात है, इसको यूज करने में कोई दिक्कत नहीं। नेगेटिव साइड इफेक्ट क्या है? एक इशू, सबसे बड़ा इशू है, इसमें समय लगता है। समय लगता है क्योंकि इसमें कई सेशंस लेने पड़ते हैं कई महीनों तक, तो ये महंगा हो सकता है और ये कंटिन्यूअस ट्रीटमेंट की भी ज़रूरत पड़ सकती है आपको, लंबे समय के लिए हो सकता है, रेस्ट ऑफ द लाइफ के लिए बीच बीच में लेना पड़े। और सबसे बड़ा चीज़ जो है कि भाई अकेला फैक्टर नहीं है, आप हो सकता है आपका जेनेटिकली वो हेयर जो है वहां से खत्म ही हो गया फॉलिकल, फिर वहां कितना भी लेजर मार लो वो फॉलिकल पैदा थोड़ी हो जाएगा। एडवांस स्टेज हेयर लॉस पे इसका कोई फायदा होगा नहीं, अर्ली स्टेज में ज़रूर फायदा होगा। उसके अलावा मैंने जैसे बताया ये महंगा ट्रीटमेंट है, सबके लिए नहीं है, जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए है। कुछ दवाइयाँ जो उसके फोटो सेंसिटिविटी बढ़ा देती हैं, वो दवाइयों के साथ अगर आप ये लेंगे तो वो लेज़र का इफेक्ट बढ़ जाएगा, आपको वहाँ पर जलन होने के चांसेस हो जाएंगे। तो फोटो सेंसिटाइजिंग मतलब क्या होता है, एक दवाई होती है कुछ जो आपके लाइट से सेंसिटिविटी आपकी चमड़ी की बढ़ा देती है, तो ऐसी कुछ दवाओं में इफेक्ट होता है। तो अपने डॉक्टर से बात करें कि भाई मैं लेज़र लेना चाहता हूँ, क्या मैं ले सकता हूँ, और लंबे समय में क्या ये सेफ है या नहीं। अभी बहुत लंबे समय तक किसी ने यूज़ करते हुए बहुत बड़ा स्टडीज़ अभी नहीं आई हैं, तो ये नहीं कह सकते कि बहुत लंबे समय पे कोई मेजर साइड इफेक्ट्स है कि नहीं। आगे चल के कुछ रिसर्चेज आएगी तो पता चलेगा। तो फिलहाल ये एफडीए के through as a medical devices, मतलब ये टेस्टिंग बहुत ज़्यादा होती आ, नहीं है कि हम इसको दवाइयों के हिसाब से अप्रूव करें, तो इसीलिए लॉन्ग टर्म सेफ्टी एफडीए के द्वारा या मेडिकल एसोसिएशन के द्वारा अभी जारी नहीं की गई है। आगे चल के हो सकता है इस पे जारी हो तो उस पर अलग से बताया जाएगा आपको। सो टेक अवे क्या है कि अगर आपके हेयर जो है नहीं आ रहे हैं और आप आगे हेयर ट्रांसप्लांट लेना चाहते हैं तो हेयर ट्रांसप्लांट से पहले ये एक ऑप्शन आपके लिए हो सकता है कि ये आपके लिए सही है या और कोई ऑप्शन है, क्या आपके हेयर क्यों नहीं ग्रो कर रहे, क्या कोई स्ट्रेस है, कोई डेफिशिएंसी है, इसके लिए आप एक डर्मेटोलॉजिस्ट से कंसल्ट कर सकते हैं और या अपने फिजिशियन से बात कर सकते हैं। आपकी डेफिशिएंसी, आपकी लाइफस्टाइल, आपके स्ट्रेस, आपकी बॉडी के अंदर कोई मेडिकल बीमारी तो नहीं है, इन सब की जानकारी, इन सब के लिए इवैल्यूएशन आपके फिजिशियन भी कर सकते हैं। तो फिजिशियन के लिए कंसल्ट करने के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं या अपने डॉक्टर से बात कर सकते हैं, ये नंबर दिया हुआ है। और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अगर इससे आपको कुछ सीखने को मिला है। Thank you so much. ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बने रहिए Dr.EDUCATION में। Stay connected, stay healthy.